अब आप मुझे फॉलो कर सकते हैं अनअकैडमी पर। डाउनलोड कीजिए प्लेलिस्ट में जाकर अनअकैडमी लर्निंग ऐप और वहां सर्च कीजिए Pratiksha Acharya, या फिर स्क्रीन पर दिए गए link Unacademy dot com slash user slash Pratiksha पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और देख सकते हैं मेरे कोर्सेज। तो डाउनलोड कीजिए अभी Unacademy learning app. Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं प्रतीक्षा और प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक चयन परीक्षा हिस्ट्री पार्ट का फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है आपकी स्क्रीन पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं TGT HISTORY पार्ट। मोहनजोदड़ो के आवासीय निवास बने थे। राइट ऑप्शन है इसका ऑप्शन थ्री ईंट। और आपको व्याख्या भी दे रखी है तो व्याख्या को पढ़ना ना भूलें, व्याख्या ज़रूर पढ़ें। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे चैनल को। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन प्रेस ज़रूर करें। सेकंड क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, वर्तमान में सिंधु घाटी का उपयुक्त नाम क्या होना चाहिए? राइट ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है ऑप्शन थ्री द्रविड़ सभ्यता। साथ ही आपको व्याख्या दी हुई है तो व्याख्या ज़रूर पढ़ें, पढ़ना ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। वेदांग की कुल संख्या कितनी है? सही जवाब आपकी स्क्रीन पर ऑप्शन फोर छः। नेक्स्ट क्वेश्चन is Samaveda Samaveda ग्रंथ है। तो चार ऑप्शन आपके सामने है। राइट ऑप्शन इसका ऑप्शन थ्री मंत्रों का। नेक्स्ट क्वेश्चन is Mahatma Buddha ने अपना पहला धर्मोपदेश दिया था। सही जवाब है इसका ऑप्शन फोर सारनाथ में। नेक्स्ट इज महात्मा बुद्ध की शिक्षा में पहले संग्रहित की गई। राइट ऑप्शन ऑप्शन फोर त्रिपिटक में, त्रिपिटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन इज जैन धर्म के संस्थापक कौन थे? सही जवाब option three Rishabh Dev. Next is Mahavir का जन्म हुआ था। सही जवाब है ऑप्शन थ्री कुंडग्राम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेगस्थनीज ने पुस्तक लिखी। Right option one Indica. Next question is गुप्त काल में चीन से भारत में आयात किया जाता था। राइट ऑप्शन रेशमी कपड़े। तो चीन से भारत में आयात होते थे रेशमी कपड़े और रेशम भी सबसे ज़्यादा चीन में पाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन इज, स्मृतियों के आधार पर कितने प्रकार के विवाह निश्चित हैं? सही जवाब आठ प्रकार के विवाह निश्चित हैं। तो आठों के नाम आपको व्याख्या में दे रखे हैं, इसलिए व्याख्या ज़रूर पढ़ें, काफ़ी हेल्प मिलेगी व्याख्या से भी आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेगस्थनीज ने भारतीय समाज को कितने भागों में विभाजित किया है? राइट ऑप्शन ऑप्शन फोर, सात भागों में। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, चोल शासन की प्रमुख विशेषता क्या थी? सही जवाब है इसका ऑप्शन थ्री, स्थानीय स्वशासन। निम्न में से कौन शून्यवाद का व्याख्याकार था? Right option three, Nagarjuna. Next question is, Lakulish किस मत के प्रवर्तक थे? सही जवाब है इसका ऑप्शन टू, पाशुपत। अगला प्रश्न है, राधा एवं कृष्ण की भक्ति को लोकप्रिय बनाने वाले वैष्णव संत थे? Right option one, Chaitanya. Next is, Muhammad Tughlaq ने किस विभाग की स्थापना की थी? सही जवाब ऑप्शन वन, अमीर दीवान को ही। नेक्स्ट है, मोहम्मद गौरी ने किस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान को हराया था? राइट ऑप्शन तराइन का द्वितीय युद्ध। और प्रथम युद्ध में पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गौरी को हराया था, जो कि ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था, और द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे में हुआ था। तो आप व्याख्या में पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट है, तैमूर का आक्रमण किसके काल में हुआ था? राइट ऑप्शन है इसका ऑप्शन टू, नासिरुद्दीन महमूद। अगला प्रश्न, कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद किसने बनवाई थी? सही जवाब ऑप्शन थ्री, ऐबक ने। नेक्स्ट इज, आगरा का किला किसने बनवाया था? राइट ऑप्शन ऑप्शन वन, अकबर ने। नेक्स्ट इज, अलाई दरवाजा का निर्माण किसने किया था? सही जवाब ऑप्शन टू, अलाउद्दीन खिलजी ने। नेक्स्ट है, फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने करवाया था? इसका भी right option option three, Akbar. Next is, Mughal काल में सबसे बड़ा साम्राज्य किसका था? Right option option two, Aurangzeb. Next is, किस मुगल सूबेदार ने शिवाजी को पराजित किया था? सही जवाब ऑप्शन वन, राजा राम सिंह। अगला प्रश्न है, बहमनी साम्राज्य का प्रमुख वजीर कौन था? Right option Mahmud Gawan. Next is Amir Khusro किसके समय में था? सही जवाब ऑप्शन वन बलबन। तो अमीर खुसरो को छह सुल्तानों के अंदर सेवा करने का मौका मिला है। नेक्स्ट है, दीन इलाही का मुख्य उद्देश्य क्या था? राइट ऑप्शन ऑप्शन फोर, राष्ट्रीय धर्म स्थापित करना। नेक्स्ट है, मुगल काल में मुफ्ती कौन थे? राइट ऑप्शन टू, न्यायाधिकारी। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वायसराय के समय में हुई? सही जवाब option one, Lord Dufferin. Next is Bengal का विभाजन किसके कार्यकाल में हुआ? Right option option two, Lord Curzon. Next है, सती प्रथा को किसने कानून बनाकर बंद किया? Right option two, William Bentinck. Next is Mahatma Gandhi के राजनीतिक गुरु कौन थे? Right option is option four, Gopal Krishna Gokhale. Tagore ने अपनी नाइटहुड की उपाधि क्यों वापस की? सही जवाब ऑप्शन थ्री, जलियांवाला बाग हत्याकांड के कारण। नेक्स्ट है, धन निष्कासन के सिद्धांत का सर्वप्रथम किसने विरोध किया? सही जवाब ऑप्शन फोर, दादा भाई नौरोजी। नेक्स्ट है, स्वामी विवेकानंद ने किस वर्ष शिकागो के धर्म संसद में अपना सुप्रसिद्ध भाषण दिया? राइट ऑप्शन ऑप्शन फोर, 1893 में। नेक्स्ट है, शेर शाह का मकबरा कहाँ है? सही जवाब option two, Sasaram. Next is Muslim League ने मुक्ति दिवस कब मनाया? Right option option two, Congress मंत्रिमंडल के इस्तीफा देने पर। नेक्स्ट is 1932 के पूना पैक्ट को किसका संबंध था? पूना पैक्ट से किसका संबंध था? राइट ऑप्शन भारतीय दलित वर्ग का। नेक्स्ट is Sharda अधिनियम का संबंध है। सही जवाब विवाह की उम्र को बढ़ाया। तो बाल विवाह होते थे, उससे जो 18 साल उम्र रखी गई वो शारदा अधिनियम एक्ट के तहत ही रखी गई। नेक्स्ट है, शारदा अधिनियम का संबंध है, राइट ऑप्शन इसका ऑप्शन फोर। तो यहाँ आपको टू दे रखा है, टू नहीं है, ऑप्शन फोर है। शारदा अधिनियम बाल विवाह निषेध कानून है जिसे शारदा एक्ट नाम दिया गया है। नेक्स्ट इज सैडलर आयोग ने किस विषय पर सिफारिश की? सही जवाब ऑप्शन फोर भारतीय शिक्षा। नेक्स्ट है भोसले कहाँ के शासक थे? Right option option three Indore. Next is Buxar के युद्ध का विजेता कौन था? Right option option two Hector Munro. तो फ्रेंड्स ये थे इस पार्ट के हिस्ट्री के क्वेश्चन। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें ऑनलाइन स्टडी बाइट्स को। अभी के लिए इतना ही, bye bye, take care and thanks for watching.